Hey guys, welcome back to our channel the Wheel of Fortune 709 tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया पिक कार्ड रीडिंग लेकर। <laughs> यस, आज मैं कार्ड्स रखने वाली हूँ और ग्रुप सिलेक्शन भी रहे, मतलब ग्रुप्स भी मैं लेकर आने वाली हूँ, वो तो आपको टाइम स्टैम्प पर मिल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपकी, आपका बर्थ डेट होगा इस बारी, नेम इनिशियल्स नहीं है, बर्थ डेट होगा, तो उसके आधार पर आप अपना ग्रुप चूज कर सकते हैं। सो, रीडिंग का टॉपिक जो है वो तो खैर आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ। टॉपिक है कि who is thinking about you and why. And basically ऐसे जो टॉपिक्स होते हैं उनको, उनका टाइटल देखते ही लोगों को लगता है कि अरे ये तो किसी लव कनेक्शन की बात हो रही होगी, बट ऐसा नहीं है। मैं आज जो रीडिंग कर रही हूँ वो किसी कनेक्शन को लेकर नहीं है, uh, वो किसी के भी बारे में हो सकता है। हो सकता है कोई आपको कभी कहीं मिला हो, uh, आप ट्रेवल कर रहे थे उस वक्त, या किसी के थ्रू आपकी जान पहचान हुई हो, कोई फ्रेंड हो सकता है, रिलेटिव हो सकता है, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, या कोई भी। तो जो भी होगा जिसकी एनर्जी निकल कर आएगी मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि भाई ये व्यक्ति है, आपके बारे में सोच रहा है या सोच रही है वो, और रीजन क्या है एंड इंटेंशंस क्या है, वो सब कुछ हम देखेंगे, और यूनिवर्स का क्या कहना है इस बारे में। तो ऐसा ये रीडिंग रहने वाला है। तो क्योंकि ये पिक अ कार्ड रीडिंग है, मैं कार्ड्स आपके सामने रख देती हूँ। तीन कार्ड्स रहेंगे, जिनमें से एक आपको सिलेक्ट करना है इंटुटिवली, एंड then आपकी जो रीडिंग है आप देख सकते हैं। देखिए कितना आपसे रेजोनेट होता है आज। तो पहला ऑप्शन लेते हैं, पहला कार्ड लेते हैं, प्रोटेक्टेड। तो ये आपका पहला कार्ड हो गया। You are safe and supported while you change your career. इसमें मैसेज है टीचिंग नंबर टू। और मैं आपको पास से भी दिखा दूंगी, आप लोग परेशान ना हो। आप लोग कमेंट करते हो कि पास से दिखा दिया करिए, sensitivity. Okay, so this is your third option. तो अब मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, वेट, ये लीजिए। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वीडियो पॉज कर सकते हैं अगर आपको टाइम ज़्यादा लगता है सिलेक्ट करने में, तो आराम से इन पर मेडिटेट करिए, आराम से एक कार्ड सिलेक्ट करिए, फिर देखिएगा आपकी रीडिंग। जनरल रीडिंग है, जनरल रीडिंग के जैसे देखना है आपने, पर्सनल रीडिंग के जैसे नहीं देखना है, क्योंकि कुछ चीजें आपसे रेजोनेट होंगी, कुछ नहीं होंगी। और कभी-कभी ऐसा होता है कि पूरा रीडिंग रेजोनेट हो जाता है, अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज तो ऐसा होता है कि फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी परसेंट ऐसा हुआ, समटाइम्स थर्टी, समटाइम्स ट्वेंटी। तो जितना आपसे रेजोनेट होता है उतना लेना है, बाकी का जाने देना है।
genderless reading है, कोई भी देख सकता है और ये timeless reading है, आप इसको कभी भी देख सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये कि 709 tarot फैमिली जो हमारी यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर जरा भी भेदभाव नहीं होता, तो आप किसी भी धर्म या जाति के यहाँ फर्क नहीं पड़ता, आप रीडिंग्स देख सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं। रही बात पर्सनल रीडिंग्स की, तो हाँ जी मैं अभी कर रही हूँ, प्राइवेट रीडिंग्स अभी ओपन है, तो उसके लिए आप मेल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन चेक करें, वहां पर मेल आईडी आपको मिल जाएगा, वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, तो आप कनेक्ट हो सकते हैं उसके थ्रू एंड एक स्लॉट बुक कर सकते हैं आप जैसे भी चाहें। मेल रीडिंग्स हैं, व्हाट्सएप रीडिंग भी मिल जाता है, फ़ोन कॉल अगर चाहिए तो उसका भी ऑप्शन है, तो जो आपको ठीक लगे। एंड इसके अलावा अगर आपको एनर्जाइज्ड क्रिस्टल्स चाहिए, ब्रेसलेट्स चाहिए, जैसे कि ये हैं, ये मैंने पहन रखा है, तो उसके लिए आप 709 क्रिस्टल कॉर्नर करके जो हमारा ऐप है उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। हम आपको energised pyramids, pebbles and crystals and bracelets आपको मिलेंगे। और भी कई सारी चीज़ें हैं। uh, कई लोग हैं जो tarot reading सीखना चाहते हैं, तो मैंने खुद एक बुक लिखी हुई है, वो आपको वहां पर मिल जाएगा, आप बाय कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको पहले इंस्टॉल करना होगा <laughs> ठीक है, तो वो आप कर सकते हो, उसका लिंक आपको मिल जाएगा। कैंडल्स अगर आपको चाहिए एनर्जाइज तो वो भी अवेलेबल है। और कुछ लोगों ने मुझे बोला था कि आप कोई फेस पैक लेकर आइए जो कि ऑल स्किन टाइप हो एंड हम यूज़ कर सकें, तो वो भी मैं बहुत जल्द लेकर आ रही हूँ, आपको वहीं ऐप पर ही मिलेगा, यू कैन ट्राई. तो काफ़ी कुछ है वहाँ पर देखने के लिए, तो आप ज़रूर जाएं, उसे देखें। एंड uh, अगर आप कुछ लोगों के लिए डोनेट करना चाहें तो उसका भी ऑप्शन है, वहाँ पर डोनेट भी कर सकते हैं। ऑलराइट गाइस, तो आई एम श्योर आपने एक कार्ड पिक कर लिया होगा। अब हम रीडिंग शुरू करते हैं, देखते हैं क्या कुछ आएगा। All the best. Hi guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है इस वाले कार्ड को प्रोटेक्टेड, तो चलिए देखते हैं who is thinking about you and why. And cards जो मैं यूज करने वाली हूँ वो ये हैं। उस दिन कोई मुझे पूछ भी रहा था कि आपका फेवरेट डेक कौन सा है, ये है मेरा फेवरेट डेक। इसके कार्ड्स अलग ही एनर्जी रखते हैं। <laughs> मैं बहुत जल्दी समझ जाती हूँ कि मुझे क्या बताया जा रहा है या मुझे क्या समझाना है लोगों को। तो ये फेवरेट है मेरा, आप चाहें तो ये बाय कर सकते हैं। इनके साथ में मेडिटेट करना होगा आपको थोड़ा सा ज़्यादा। ये थोड़ा देरी से कनेक्ट होते हैं, लेकिन जब ये कनेक्ट होते हैं तो बड़ी जल्दी आप आपके सवालों के जवाब देते हैं विथ क्लैरिटी। तो इसमें ये काफ़ी अच्छे हैं, तो अगर आप चाहें तो आप बाय कर सकते हैं। और ये मुझे गिफ्ट में मिला था एक्चुअली, <laughs> मैंने लिया भी नहीं था, मेरी एक क्लाइंट थी, उन्होंने मुझे गिफ्ट किया हुआ था। हम्म, thanks to her. Okay, तो हमारी रीडिंग हम शुरू करते हैं, देखते हैं कि क्या आएगा आज आपके लिए।
ये बार बार टू ऑफ पेंटिकल सामने आ रहे हैं। Okay, Who is thinking about you? Three of Swords, Queen of Pentacles, Eight of Swords, Two of Wands, Six of Pentacles. जिसके साथ में आपका रिलेशनशिप था, कमिटेड थे आप, जिसके साथ में आप फ्यूचर देख रहे थे, जिसका वेट कर रहे थे, हालाँकि कंफ्यूज्ड भी थे बट फिर भी आपको लग रहा था कि इनके साथ ही फ्यूचर आपका बनेगा, आ, बट नहीं बना। वही आपके बारे में सोच रहे हैं और क्यों सोच रहे हैं वो मैं अभी देखूँगी। राशियाँ डिस्कस कर लेते हैं। राशियों की अगर मैं बात करूँ तो कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस हो सकते हैं ये, या फिर आप मतलब जो आपके बारे में सोच रहे हैं तो उनकी राशि हो सकती है आपकी। Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Gemini, Aquarius, ये राशियाँ हैं यहाँ पर। आ, हो सकता है आपका ये कनेक्शन छह महीने चला हो या फिर छह साल। एंड uh, मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि कोई थर्ड पार्टी भी रही है इसमें। ऑप्शंस रहे हैं। जब ये कनेक्शन था उस वक्त आपके पास भी ऑप्शंस थे, सामने वाले के पास भी ऑप्शंस थे। और uh, आपके साथ ऐसा था कि आप सामने वाले से थोड़े ज्यादा मजबूत थे। आपने अगर कुछ डिसाइड किया था तो वो करने की क्षमता आप रखते थे। अभी भी आप ऐसे ही हो, चेंज नहीं हुए, लेकिन सामने वाला जो था वो कंफ्यूज्ड था। प्लस उस व्यक्ति पर दूसरों का प्रभाव बहुत ज्यादा पड़ता था। मतलब किसी और ने कुछ कह दिया तो उसको दिमाग पे रख लिया और मतलब उनकी कोई भी बड़ी आसानी से कंडीशनिंग कर सकता था। अगर ये एयर साइन है, लाइक अगर इनकी राशि तुला है या मिथुन है, तो ये जो मैं बोल रही हूँ बहुत अच्छे से रेजोनेट करने वाला है, क्योंकि इन लोगों के साथ ऐसा होता है, आप कुछ भी बोल दोगे और विथ प्रूफ कि देखो ऐसा है तो वो मान जाएँगे और बस वो मान जाते हैं। फिर अपने इमोशंस को वो साइड में कर देते हैं एंड ओके मुझे ऐसा बोला गया तो मुझे ऐसा करना है। बाद में खुद हर्ट हो रहे हैं, दूसरा हर्ट हो रहा है, उससे कुछ मतलब उनको नहीं रहता। तो ऐसा है, ऐसा नहीं है कि वो बुरे हैं, लेकिन उनका नेचर ऐसा है और कई बार फैसले गलत करते हैं। तो आ, जैसे कि मैंने राशियां बताई, तो मे बी आप अर्थ साइन के हो और वो एयर साइन के हो सकते हैं, या फिर फायर साइन में हो सकते हैं, तो लियो में भी उनकी सिंह राशि है। हालांकि सिंह राशि के जैसे उनके, उनकी एनर्जी तो दिखाई नहीं देती, बट कुछ चीजें हैं जो सिंह राशि से रेजोनेट करती हैं, तो ऐसा है। कंफ्यूज्ड नहीं होते हैं जो सिंह राशि के लोग होते हैं, लेकिन हाँ, अगर उनका राशि, अगर उनका बर्थ चार्ट में कुछ ऐसा कम्बो मिलता है कि लियो भी हैं और एयर साइन में भी आते हैं, मतलब फायर एयर है, तो उनके साथ में ये चीजें होती हैं। वो दुखी रहते हैं, दुखी करते हैं, चाहते नहीं है लेकिन हो जाता है। ओके, तो ऐसा ये कनेक्शन रहा है आपका उनके साथ। आपने जितना दिया उतना आपको मिला भी, लेकिन कुछ सॉलिड आपको चाहिए था वो आपको नहीं मिल पाया, और वो भी किसी और की वजह से, इनकी वजह से नहीं। ये अगर पूरी तरीके से आपके प्रभाव में होते तो आपकी सुनते, लेकिन ऐसा नहीं था, कोई और भी था बीच में। एंड हाँ, जब आपका और इनका सेपरेशन हुआ है, बातचीत बंद हुई है, उस वक्त आप भी बहुत ज्यादा कंफ्यूज्ड थे। मे बी ऐसे लोग आपके आसपास आ गए हों जो आपको बहुत ज्यादा you know demotivate करते थे, ऐसे समझ लो। ऐसे कई लोग ऐसे होते हैं जो आपको मोटिवेट करते हैं, नहीं फाइट करो, नहीं उसको कन्विंस करो, नहीं ये करो, हो जाएगा। और कई बार हमारे आसपास ऐसे लोग आ जाते हैं जो बोलते हैं अरे हो ही नहीं पाएगा, हो ही नहीं सकता, बेकार है ये, क्यों उधर क्यों जाना है, टाइम वेस्ट कर रहे हो, एनर्जी वेस्ट हो रही है, ये है वो। तो हम उन्हीं की एनर्जी में आ जाते हैं, उन्हीं के प्रभाव में आ जाते हैं, और कई बार हमारी मैनिफेस्टेशन पूरी होते होते रुक जाती है। अब जहां तक मैं देख पा रही हूँ, जिनके साथ में भी आपका कनेक्शन था उनके साथ में शादी होने के चांसेस थे और शायद फैमिली को पता भी था, लेकिन फिर अचानक से ये टूट गया रिश्ता, कनेक्शन जो भी है टूट गया। तो अभी हाल फिलहाल में वो आपके बारे में सोच रहे हैं, क्यों सोच रहे हैं वो मुझे भी जानना है। तो चलिए देखते हैं क्या रीजन है। आ, मैं दूसरा डेक लेना चाहूंगी, just a minute. Okay, hmm Why are they thinking about you? Okay. The Tower.
Knight of Wands, the Star and Seven of Cups. Okay, so अभी मैं ये तो नहीं देख रही कि, अम, ये आपके बारे में सोच रहे हैं तो ये आपके पास वापस आएंगे या फिर नहीं, बट अगर आते हैं तो इनको चांस नहीं देना है, ये मैं आपको बता देती हूँ। ओके। <laughs> ओके, पहले जब आप दोनों साथ थे तो इनके साथ में कुछ भी बुरा होता था, कुछ भी ऐसा जो कि प्लीजेंट नहीं था, कुछ भी ऐसा जो ये नहीं चाहते थे, अ, तो जो तकलीफ इनको होती थी, जो परेशानियां इनको होती थी, अनईजी फील होता था, हेल्थ इश्यूज इनको हो जाते थे, तो ये आपके पास आते थे। मतलब आपके पास तो थे ही, बट आपसे सलाह लेते थे और आप कोशिश करते थे कि आप इनको हील कर दो, क्योंकि आप अच्छे हो इसमें, किसी को भी हील करने में आप बहुत अच्छे हो, अपनी बातों से, अपने अनुभव से आप किसी को भी हील कर सकते हो। उनको बताते हो ऐसे करके कि देखो मेरे साथ ऐसा हुआ था तो मैंने ये स्टेप लिए, इस तरीके से मैं आगे बढ़ी, है ना, मैंने सब कुछ कैसे हैंडल किया। तो इन बातों का बड़ा फर्क पड़ता है लोगों पर, बड़ा असर होता है लोगों पर और लोग बड़ी जल्दी हील हो जाते हैं। तो इनके साथ भी वही था। अब ये तो आपके बहुत अपने थे, क्लोज थे, तो आप वो करते थे। तो अभी क्या हुआ है, इस सेपरेशन के बाद, अ, इनकी लाइफ में कोई और मोमेंट आया है। तो पहले तो इनको ये एहसास हुआ कि आपको उस वक्त कैसा लगा होगा जब इन्होंने आपको हर्ट किया। आप अपनी एक पूरी दुनिया बसा लेते हो और फिर अचानक से, अ, कोई आपकी उस दुनिया को उजाड़ देता है तो बहुत पेनफुल होता है वो एक्सपीरियंस। तो इनको उस वक्त नहीं, अ, इतना समझ नहीं आया। इन्होंने बेशक आपको हर्ट किया, लेकिन इनको लगा कि यार ठीक है, लोग आगे बढ़ जाते हैं, मूव ऑन कर जाते हैं, ये बोलते हैं ना लोग। अभी भी, अ, बहुत से लोगों को पता होगा, <laughs> कमेंट करना अगर आप किसी रिलेशनशिप में थे, अ, किसी के साथ में थे, तो जिसको भी ब्रेकअप करना, अ, रहा है वो यही बोलता होगा, अरे टाइम हील्स एवरीथिंग, अरे कुछ नहीं होता, ये चीजें होती हैं। <laughs> तो इन्होंने वही सोचा कि अरे ठीक है, अभी आगे बढ़ते हैं, ठीक हो जाएगी, ये आगे बढ़ जाएगी, मैं आगे बढ़ जाऊंगा, ऑल that. तो अब जब इनके साथ वो हुआ है तो उनको समझ आ रहा है इतना आसान नहीं होता ऐसे बोलना, राइट। तो अब ये क्या चाहते हैं, ये आपके पास आना चाहते हैं, क्योंकि इनको तकलीफ हो रही है, क्योंकि इनका कोई काम बिगड़ा है, कोई बहुत बड़ा काम बिगड़ा है, छोटा मोटा नहीं, टावर का कार्ड है यानी मेजर आना है, तो कुछ मेजर हुआ है। तो अब ये चाहते हैं आपके पास आना ताकि ये खुद को हील कर सके। इनको पता है कि अभी भी अगर ये आपके पास आते हैं ना तो आप इनको हील करोगे, आपका नेचर ऐसा है, आप लोगों को माफ कर देते हो, लोगों को सेकंड चांस दे देते हो। अगर सेकंड चांस नहीं भी देते हो, माफ नहीं भी करते हो, तब भी कुछ ना कुछ ऐसी सलाह दे देते हो, कुछ तो ऐसा बोल देते हो जिससे कि लोगों की हीलिंग हो जाती है। तो ये आपके पास वापस आना चाहते हैं, that's why ये इतना सोच रहे हैं आपके बारे में। बट यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स जो है वो बताता है कि ये सिर्फ अपना फायदा देखने के लिए आएंगे, ना कि आपके बारे में कुछ सोचेंगे। तो जैसे पहले हुआ था वही चीजें रिपीट हो सकती हैं। तो अगर ये आपके पास आते हैं, जो कि मैंने अभी तक कंफर्म नहीं किया है आएंगे या नहीं आएंगे, let's see आएंगे क्या। तो अगर ये आते हैं तो उनको चांस देने की जरूरत नहीं है और it's up to you कि आप इनको हील करो या फिर नहीं करो। ये भी मैं आप लोगों से नहीं कहूंगी कि अगर कोई आ रहा है तो आप उसको जरूर हील करें। आपका दिल अगर कहता है कि आपको हील करना है तो आप करिए, अगर आपका दिल कहता है कि नहीं हील करना चाहिए then, uh, आप हील ना करें, बेटर होगा, क्योंकि, uh, मुझे पता है ये पेनफुल है और मैं तो फोर्स नहीं करूंगी इस तरीके से आपको। तो जो आपकी इंट्यूशन कहती है, जो आपका दिल कहता है, आप वो करिए। लेकिन हाँ, इनके आने के चांसेस हैं, इंटेंशंस इनके यही हैं। So will they come? Nine of Wands, Nine of Swords. See क्या कंडीशन है इनकी अभी। And Knight of Cups, yes, ये आ, अभी बहुत परेशान होंगे, और भी ज्यादा, और भी ज्यादा। अभी वो लिमिट क्रॉस नहीं हुई है, ये इनको और भी बहुत कुछ देखना है, झेलना है। एंड uh, इनकी जर्नी है अपनी, उनको पूरा करना है। कोई इनके साथ नहीं होगा, कुछ लोग हैं वो भी इनको लाइक धोखा दे सकते हैं या इनसे ऐसी बातें कर सकते हैं जिससे कि इनके लिए रहना मुश्किल हो जाएगा। उस वक्त ही आपके पास आएंगे विद the fool. ये पूरी तरीके से जब इनको लगेगा कि इनकी लाइफ में कुछ रहा नहीं, कोई नहीं रहा, then king of wheels यानी कि किंग ऑफ पेंटिकल्स, तब ये आएंगे आपके पास ऑफर लेकर। आ, और हो सकता है ये आपसे शादी की भी बात करें, पॉसिबल है। बट मैं आप, आपको बता देना चाहती हूँ कि इंटेंशंस उनके सिर्फ इतने हैं कि उनका भला हो, that's it. यहाँ पर आपके भले के बारे में कोई बात नहीं हो रही। अगर ये आपसे शादी की बात करते भी हैं तो सिर्फ इसलिए क्योंकि उनकी हीलिंग हो, और वैसे तो यही है कि वो सेवेंटी परसेंट, एटी परसेंट चांसेस हैं कि वो खुद को हील करें और वापस लौट जाएं। ऑलराइट, यहाँ पर the devil की एनर्जी है। हो सकता है आपका कार्मिक कनेक्शन हो, कार्मिक कनेक्शन ऐसे ही होते हैं, टॉक्सिक होते हैं, उसमें एक जो पार्टनर है वो अपने फायदे का सोचता है, फर्क नहीं पड़ता उसको कि आ, सामने वाले यानी कि मेरे पार्टनर का क्या हो रहा है, वो सिर्फ अपना सोचता है कि मुझे क्या चाहिए, वो मुझे मिल रहा है then okay, नहीं मिल रहा है तो दिक्कत है।
ऑलराइट, तो देख लेते हैं यूनिवर्स क्या कहती हैं इस बारे में, आपको क्या करने की ज़रूरत है। हो सकता है आपको कुछ मैसेजेस वगैरह मिल रहे हों इनसे, मतलब टेलीपैथिकली अगर ये आपसे कनेक्टेड हैं। अब यहाँ पर कई लोग बोलेंगे अगर कार्मिक कनेक्शन है तो टेलीपैथी कैसी है, वो होती है, वो तो किसी के साथ हो जाती है। अगर आप अपनी इंट्यूशन पर काम करते हो और अगर आपके, आपकी इंद्रियां <laughs> बहुत अच्छे से काम करती हैं तो आप किसी से भी कनेक्ट हो सकते हो। Mending, orphan, no place like home. Okay, तो यूनिवर्स का कहना ये है आपको कि आप चाहें तो आप इनको माफ कर सकते हैं और मे बी, मे बी इस कनेक्शन की वजह से आपकी हीलिंग नहीं हो रही है, मे बी इस कनेक्शन की वजह से आप आगे बढ़ नहीं पा रहे। ऐसा हो जाता है कई बार लोग क्लोजर नहीं देते और चले जाते हैं, गोस्ट कर देते हैं आपको और फिर आप अटक जाते हो और कई सारे सवाल मन में रहते हैं, क्यों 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 हुआ ऐसा, क्यों हुआ मेरे साथ। तो इनका कमबैक इसीलिए है, इनके कर्मों का फल इनको मिला है, मिल रहा है और आपके सवालों का जवाब आपको मिलना है, तो इसकी वजह से ये वापस आएंगे। तो ऐसी स्थिति में यूनिवर्स का कहना है कि आप इनको माफ कर दें और, अ, फिर चीजों को नॉर्मल कर लें। माफ करने से मेरा ये बिल्कुल मतलब नहीं है, मेरा नहीं, कार्ड्स में ये है कि माफ करने का बिल्कुल मतलब नहीं है कि आप उनको चांस दो, अपनी लाइफ में वापस लेकर आओ और, अ, वापस से, अ, खुद को लाइक वो डेडिकेशन फिर से हो, ऐसा नहीं है। माफ करने से मतलब होता है कि आप भूल जाओ इसको, भूलने की कोशिश करो। एक बोझ है जिसको उतारना है आपने, तो आप माफ करोगे तो उतर जाएगा और फिर आप आगे बढ़ सकते हो। ओके, तो यूनिवर्स ये कह रही है कि जब ये आते हैं तो अगर आपने माफ नहीं किया, आप इनको माफ करें, इनकी सुन लें और उसके बाद आपको तसल्ली हो जाएगी, फिर आप इनको जाने दें। चाहे आप फ्रेंडशिप रखें, फ्रेंडशिप का मतलब ये नहीं है कि आप बेस्ट फ्रेंड बन जाओ, फ्रेंडशिप यानी कि ठीक है बातचीत करते हैं, कोई बात नहीं। ओके, ऐसे रखना है आपको, ऐसे रखना है कि आपको फर्क नहीं पड़ता। तो अगर इस तरीके से आप कर सकते हो इस, अ, कनेक्शन के लिए तो आप करो, अदरवाइज तो आप कनेक्ट ही मत हो, सीधी सी बात है। तो कनेक्ट ही मत हो, कनेक्ट हो तो ऐसे हो कि ठीक है माफ कर दिया, जाने दो, तुम, तुम्हारा काम था कुछ, तो तुम्हारा रोल था वो तुमने अपना प्ले किया एंड ठीक है मुझे जो सीखना था मैंने सीख लिया, तुम्हें जो सीखना था तुमने सीख लिया, अब हटाओ इसको, ऐसे ही रखते हैं हल्के फुल्के में। ऑल राइट, तो ये यूनिवर्स का कहना है और यही मैं लोगों को बोलती हूँ कि कर्मा जरूर मिलता है लोगों को। आप ऐसे मत सोचिए कि किसी ने आपके साथ बुरा किया तो उसके साथ अच्छा होगा, क्योंकि अभी अच्छा होता हुआ दिखाई दे रहा है तो कल को उसके कर्मों का फल उसको नहीं मिलेगा। सबको मिलता है, सबको मिलता है। डी स्टार दोबारा से है, three of pentacles, the tower.
Ten of cups, no place like home भी आया है, टेन ऑफ कप्स भी आया है, तो हाई चांसेस हैं कि आपको बोलें शादी के लिए। और अब आप करेंगे शादी नहीं करेंगे वो आप पर बनता है। वैसे आपको यूनिवर्स ने तो कहा है कि आप फॉरगिव कर दें, बट ये जो भी इनकी तरफ से फैसला लिया जाएगा वो पूरी सोच, पूरा सोच समझ कर, समझदारी के साथ कि मेरा क्या फायदा है। आपकी तरफ से हो सकता है आप इमोशनल हो और ये फैसला करें, तो अगर आपको ये मंजूर है तो आप इनके साथ आगे बढ़ सकते हैं, अगर मंजूर नहीं है तो आप ना, ना बोल सकते हो। यस ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करें तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने चूज किया है टीचिंग कार्ड को तो चलिए देख लेते हैं who is thinking about you and why. <laughs> तो ये वाला डेक मैं यूज कर रही हूँ for you in today's reading, और हम इससे देखेंगे कि आपकी रीडिंग कैसी आती है, क्या आती है, कितनी रेजोनेट करती है। Okay, six of pentacles, two of wands. आप चाहें तो पाइल नंबर वन भी देख सकते हैं, हो सकता है वो भी आपसे रेजोनेट करे। Three of cups, who is thinking about you? ये आपका कोई फ्रेंड है जो आपके बारे में सोच रहा है या सोच रही है, जो भी है। जनरलिस्ट रीडिंग है तो जैसे आपसे रेजोनेट हो। आपके फ्रेंड्स एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, हो सकता है एक ग्रुप हो जो कि आपको याद कर रहे हैं, आ, लेकिन यहाँ पर कोई वैसा रिलेशनशिप या बिजनेस, बिजनेस पार्टनरशिप नहीं है, ये फ्रेंडशिप है। आ, कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है ये आपके चाइल्डहुड फ्रेंड्स हो सकते हैं जो कि आपको याद कर रहे हैं, आपके बारे में सोच रहे हैं अभी। राशियों की अगर मैं बात करूं, Capricorn, Virgo, Taurus, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, और है सारी ही राशियां हैं। लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस भी है, सारे ही एलिमेंट्स हैं। ये वो फ्रेंड्स हैं या ग्रुप है जिसके बारे में आप भी सोच रहे हो। ये सिर्फ ये आपके बारे में नहीं सोच रहे हैं, आप भी इनके बारे में सोच रहे हो। मेमोरीज हैं आपकी इनके साथ। और जब आप अपने काम से फुर्सत पाते हो, जब कभी भी आपको खाली वक्त मिलता है तो आप इनके बारे में सोचने लग जाते हो, आप मिस करते हो वो दिन, वो मोमेंट्स।
आप इनके साथ कहीं घूमने भी गए थे, मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ट्रेवल किया आपने एंड एक्सप्लोर किया आपने, आप के इस ग्रुप ने। और कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि ये सिर्फ एक कंट्री से नहीं है, अलग-अलग कंट्रीज से हैं सभी लोग। एंड uh, उसके बाद भी आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी रही एक दूसरे के साथ, आपने बहुत एंजॉय किया एंड काफी सुंदर मेमोरीज हैं आपकी एक दूसरे के साथ। हाई प्रीस्टेस, टावर। इनमें से कोई एक ऐसा था जिसने आपको स्पिरिचुअल वर्ल्ड की तरफ आगे बढ़ने की सलाह दी, और जब आपने वो सारी चीजें ट्राई करी जो इन्होंने ट्राई करने के लिए आपको बोली, तो बड़े चेंजेस आपको दिखे भी एंड uh, इसके लिए आप ग्रेटफुल हो। बट I think आपकी मीटिंग नहीं हो पाती है और कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि हो सकता है बात भी नहीं हो पाती किसी रीजन से। और ये मैसेज जो अब मैं देने वाली हूँ हो सकता है बहुत ही कम लोगों से रेजोनेट हो, और मैं चाहती हूँ कि बहुत कम लोगों से रेजोनेट हो या फिर हो ही ना। आ, मुझे ऐसा लगता है कि ये जो भी आ, आपकी फ्रेंड हैं, आपके फ्रेंड हैं, वो हैं ही नहीं अभी इस दुनिया में, और वो किसी तरीके से एनर्जी लेवल पर आपसे कनेक्टेड है। अब यहाँ पर सोचना नहीं हुआ, यहाँ पर कनेक्ट होना हो गया अगर वो है ही नहीं, बट आप उनके बारे में सोचते हो। Yes, Knight of Cups, Ten of Cups. हो सकता है इस ग्रुप के जरिए ही आप अपने पार्टनर से मिले हों, किसी से आपकी मीटिंग हुई हो जिनके साथ में आपको soulmate कनेक्शन लगा हो। ये रिस्पॉन्सिबल है आपकी हैप्पीनेस के लिए, इनकी वजह से आप काफी खुश रहे हो। तो ये कौन से फ्रेंड्स हैं, कौन सा ग्रुप है? ग्रुप लग रहा है मुझे, कोई एक नहीं लग रहा फ्रेंड, ग्रुप लग रहा है मुझे। तो ये ग्रुप कौन सा है आपको पता होगा। तो यही आपके बारे में सोच रहे हैं सभी लोग, और पूरा ग्रुप है, मैं ग्रुप ही कहूंगी, पूरा ग्रुप है जो आपके बारे में सोच रहे हैं। क्यों सोच रहे हैं, let's see intentions क्या हैं, क्या रीजन है। Six of Swords, Three of Wands, okay, travel travel travel, death जो कि मैं बात कर रही थी अभी आपसे, एंड नाइट ऑफ वैंड्स।
जहाँ पर आप एक्सप्लोर करने के लिए गए थे, ये फिर से वहाँ पर जाना चाहते हैं आपके साथ, आपको लेना चाहते हैं अपने ग्रुप में वापस से और फिर से एक जर्नी को शुरू करना चाहते हैं। ये इसलिए आपको याद कर रहे हैं, इसलिए आपके बारे में सोच रहे हैं। अगर आपका कनेक्शन नहीं है तो वो जोड़ना चाहते हैं वापस से। अगर बातचीत होती है तो मिलना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि जो उस वक्त किया था वो फिर से किया जाए। ऐसी आ, उनकी Wheel Of Fortune का कार्ड यहाँ पर आया है, ऐसी उनकी इच्छा है। नाइट ऑफ कप्स फिर से। और यहाँ पर जो मैस्कुलिन एनर्जी है वो काफी ज्यादा एक्साइटेड है इसको लेकर। अब ये कोई भी हो सकता है, मेल है फीमेल है जो भी है, मैं एनर्जी सिर्फ बोलूंगी। अगर आप फीमेल हैं और ये रीडिंग देख रहे हैं तो हो सकता है ये मेल है। तो उनकी बहुत चाह है कि आप लोग वापस से मिलो और वापस से उसी तरीके से एक्सप्लोर करो, चीजों को जानो समझो और मिलकर काम करने का सोच रहे हैं ये लोग आपके साथ। थ्री ऑफ कप्स अगेन, तो ये कोई ग्रुप है आपका। अब आपको इस ग्रुप में जाना है नहीं जाना है, किंग ऑफ सोर्ड्स, वो आपकी मर्जी है, बट ये चाहते हैं कि आपकी फिर से मीटिंग हो इनके साथ, फिर से वही जर्नी हो, फिर से आप कुछ नया सीखें, कुछ नया करें या एक्सप्लोर करें, जो भी जो आपने किया होगा इस ग्रुप के साथ में रहकर, ये वही चाहते हैं वापस से। क्यों चाहते हैं ऐसा? सिर्फ इसलिए क्योंकि टाइम अच्छा गुजरा या फिर कोई और रीजन है? Five of cups, hermit, ten of wands. सिर्फ ये नहीं है कि आप लोगों ने एंजॉय किया, अच्छा टाइम गया, नहीं नहीं नहीं, ये कुछ और है। ये कोई आई होप ये कोई कल्ट नहीं है, पता नहीं। आ, ये कोई ऐसी कम्युनिटी है जो कि कोई काम पूरा कर रहे हैं मिलकर, कोई पर्पस है और इनको लगता है कि आप लोग साथ मिलकर अगर आगे बढ़ते हो तो अच्छे से ये काम कर पाओगे। आ, कुछ ऐसा है कि लोगों को, लोगों को रास्ता दिखाना है, लोगों को गाइड करना है मिलकर, तो आप खुद भी इंजॉय करते हो और दूसरों को भी हेल्प करते हो टू अंडरस्टैंड कि उनकी, उनका सोल पर्पस क्या है और उनकी हीलिंग कैसे हो सकती है, वो कैसे अपने जिम्मेदारियों को हंसकर निभा सकते हैं या परेशानियों को अलग तरीके से देख सकते हैं। अच्छा इंटेंशन, लेकिन I don't know वो कैसे इसको आगे बढ़ा रहे हैं, तरीका क्या है। ये जो ग्रुप है इसका कोई लीडर है, उस लीडर की क्या इंटेंशंस हैं वो जहां तक मैं समझ पा रही हूँ बहुत अच्छे तो नहीं लग रहे, लेकिन इस ग्रुप के तो हैं। अब ग्रुप ही भटका हुआ हो तो बात अलग है, बट एनीवेज let's see कि यूनिवर्स क्या कहती है, आपको क्या करना चाहिए। बट ये सिर्फ एंजॉयमेंट को लेकर नहीं है। अगर ये कोई कल्ट जैसा है तो आप प्लीज गो द डिस्टेंस, ध्यान रखें। Truth be told, yes, exchanging gifts, mending. Okay, so guidance ये है आपके लिए कि पहले इसके बारे में जानें, इस ग्रुप के बारे में, इसके इंटेंशंस के बारे में, या अगर ये ग्रुप को कोई और लीड कर रहा है उनके बारे में अच्छे से जानकारी ले लें। अगर सब कुछ सेफ है तो आप इसकी तरफ आगे बढ़ सकते हैं, और अगर सेफ नहीं है, अगर आपको पता चल जाता है तो सीधी सी बात है आगे नहीं बढ़ना है, सेफ नहीं है तो। लेकिन जो सच है उसके बारे में जानें पहले तो। आप सिर्फ इस पर नहीं जाएं कि इक्वल गिव एंड टेक है, क्योंकि वो है, मैं देख रही हूँ। आप इसीलिए आपको भी मैं खुश देख रही हूँ, लोगों को भी खुश देख रही हूँ। ऐसा है कि जितना वो देते हैं उतना आप देते हो, या आप देते हो उनसे आपको मिलता है, बट इंटेंशन क्या है वो जानने की कोशिश करें। और अगर आप सेटिस्फाइड हो इसके साथ, क्योंकि आप एक अच्छे इंसान हो, मैं देख पा रही हूँ, तो अगर उनके इंटेंशंस के साथ में आप सेटिस्फाइड हो, वो जो चाहते हैं उसके साथ में सेटिस्फाइड हो, देन आप बढ़ सकते हो आगे इसमें। अगर आपकी भी चाह है, अगर आप भी इसको मैनिफेस्ट कर रहे हो, देन आप आगे बढ़ सकते हो। और अगर आपको लगता है कि चीजें उतनी आसान नहीं है, उलझी हुई हैं, देन बेहतर होगा कि आप आगे ना बढ़ें। ये लोग शायद आपसे कनेक्ट होने की कोशिश करेंगे, तो आप सोच लीजिए आपको क्या करना है। ऑलराइट, सो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने चूज किया है इस कार्ड को जो कि है सेंसिटिविटी, ये कैमरा ब्लर हो रहा है क्या? ओके, तो अगर आपने ये वाला कार्ड चूज किया है तो चलिए देख लेते हैं who is thinking about you and why. तो ये वाला डेक मैं यूज कर रही हूँ, यहाँ से हम देखेंगे कि आपके बारे में कौन सोच रहा है और क्यों सोच रहा है, क्या इंटेंशन है। हम्म, ओके, The Chariot, mm-hmm, Two of Cups, Six of Swords, Knight of Swords. आप रिसेंटली किसी से मिले हैं या फिर तो दो से तीन महीने पहले किसी से मिले हैं। वो आपके बारे में सोच रहे हैं और लगातार सोच रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है आप इनके साथ में रिलेशनशिप में थे या इनके साथ में आपकी फ्रेंडशिप रही या पार्टनरशिप थी। आप इनसे जुड़कर रहे हो, soulmate कनेक्शन है आपका, तो ये आपके बारे में सोच रहे हैं। राशियों की अगर मैं बात करूं, Cancer, Scorpio, Pisces, Capricorn, Virgo, Taurus, Libra, Gemini, Aquarius, ये हो सकते हैं राशियां आपकी या फिर इनकी। इनको लेकर आप कंफ्यूज्ड रहे हो। जब ये आपकी लाइफ में थे उस वक्त कोई और भी था आपकी लाइफ में और आपके लिए बड़ा मुश्किल था दोनों में से किसी एक को चूज करना। तो आप इनसे भी बात करते थे, कोई और भी था उससे भी कनेक्टेड थे। तो ये वही है जिनकी राशि, अगर आपकी लाइफ में दो लोग थे और एक की राशि थी कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, यानी कि एक वाटर साइन का था, तो ये वही है, ऐसा समझ लो। दूसरा व्यक्ति किसी और राशि का हो सकता है या सेम राशि के होंगे तो नहीं कह सकते कुछ <laughs> लेकिन ये मैंने आपको हिंट दिया है कि ये वाटर साइन में होंगे। या फिर आ, हो सकता है इनका बर्थ डेट आपका बर्थ डेट सेम हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि आप दोनों के बीच में डिफरेंसेस कई सारे हों लेकिन अट्रैक्शन बहुत था। आ, जैसे कि रंग का हो सकता है, ये फेयर हो या आप फेयर हो और एक डार्क स्किन टोन का हो, या एक की हाइट बहुत ज्यादा हो एक की कम हो, या एक बहुत स्लिम है एक काफी ज्यादा फैटू है <laughs> तो इस तरीके से चीजें हो सकती हैं। तो ये वो हैं और ये बहुत ज्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं क्योंकि इनको आपसे मिलना है, ये आपसे मिलना चाहते हैं। अब ये मिलना क्यों चाहते हैं वो हम देख लेंगे अभी कार्ड से। कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है कि इनके साथ में आपने, आई मीन आपने इनको डेट किया, टाइम इनके साथ अच्छा रहा, देन फाइनली आपने डिसाइड किया मूव ऑन करने का फॉर सम रीजन। डिफरेंसेस हो सकते हैं, मे बी और सारी चीजें अच्छी थी लेकिन डिफरेंसेस थे, uh, या फिर आप डिसाइड नहीं कर पा रहे थे तो आपने कुछ कहा ही नहीं और इसको एंड करने का सोचा, तो ये वही है। ओके, तो देखते हैं ये आपसे क्यों मिलना चाहते हैं, क्यों सोच रहे हैं। हालांकि सोच क्यों रहे हैं वो तो हमें दिख गया, मिलना क्यों चाहते हैं। अच्छा, कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है आ, आप दोनों का कुछ अरेंज मैरिज का सीन बना हो, आप इनसे मिले, टाइम स्पेंड किया एंड then इन्होंने आपको बोला हो कि इनको सोचना है आपके बारे में, या आपको हाँ बोलेंगे या फिर ना बोलेंगे, और फिर एक टाइम के बाद बातचीत बंद हो गई क्योंकि इनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया। तो फाइनली जवाब इनकी तरफ से मिलेगा आपको, ये आएंगे आपसे बात करने के लिए। आ, तो ये तो क्लियर हो गया। <laughs> लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो उनके लिए मैं देखना चाहूंगी कि ये मिलना चाहते हैं तो क्यों मिलना चाहते हैं। Why do they want to meet you? The Emperor, Ace of Wands, the Emperor, Seven of Cups, Five of Wheels, यानी कि Five of Pentacles, Two of Wands. Okay, तो ये मिलकर आपको ये बताना चाहते हैं कि इन्होंने उस वक्त कोई स्टैंड आपके लिए क्यों नहीं लिया, क्या रीजन था, बट फाइनली ये लेना चाहते हैं, ये स्टैंड लेना चाहते हैं आपके लिए, ये आगे बढ़ना चाहते हैं आपके साथ, इस वजह से ये आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। और ये उस टाइप के बंदे नहीं हैं जो फोन पर टेक्स्ट आपको करें, मेल करें या फोन पर बात करें। इनको मिलकर बात करना पसंद है क्योंकि एम्परर की एनर्जी में है। जो लोग एम्परर की एनर्जी में होते हैं काफी मेच्योर होते हैं और वो फोन कॉल्स इन सारी चीजों को बहुत ज्यादा प्रायोरिटी नहीं देते। उनके हिसाब से फेस टू फेस बात करो वो ज्यादा बेटर है। इसका रीजन एक ये भी है कि ये देखना चाहते हैं सामने वाले के एक्सप्रेशंस क्या हैं। फोन पर और टेक्स्ट में तो ऐसा होता ही है कि बंदा कुछ भी टाइप करे और सच में उसके साथ कुछ और हो रहा है, हमें नहीं पता चलता जब तक वो लिखता नहीं है। तो बड़ी आसानी से हम हाइड कर सकते हैं हमारी फीलिंग्स को, इमोशंस को, हमारे गुस्से को। हाँ, वही इमोशन सामने से क्या होता है कि हमें दिख जाता है। कोई कितना ही हाइड क्यों ना करना चाहे, उसके फेस पर तो आ ही जाएगा ना कि अंदर से उसको कैसे फील हो रहा है, वो चीज है। तो ये उनमें से है। अब ये वापस आ रहे हैं आपके पास और ये आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं। और अगर आप लोग मैरिड हो और वो सारी चीजें हुई हैं, जैसे कि मैंने कहा कि सेपरेशन हो गया, डिफरेंसेस बहुत थे, तो अब ये मिलकर बात करना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि इनको अब आगे इन्वेस्ट करना चाहिए या, या फिर नहीं। इनकी कुछ इच्छाएं हैं एक्चुअली, तो ये जानना चाहते हैं कि वो पूरी हो पाएंगी या फिर नहीं। Three of okay, four of wheels and the hangman. Yes, इनको क्लैरिटी चाहिए, इनको आपको क्लैरिटी देनी भी है और इनको आपसे क्लैरिटी चाहिए भी, इसलिए ये आपके बारे में सोच रहे हैं, इसलिए आपसे मिलना चाहते हैं। और इंटेंशंस अच्छे हैं। Let's see ये कब तक आपसे मिलेंगे या कुछ ट्राई करेंगे और आपको क्या करना चाहिए। Three of cups, queen of cups, what should you do? King of cups, eight of swords, five of wands. Okay, आपके मन में, आपके दिल दिमाग में जो भी कंफ्यूजन है उसको कैसे हटाना है उसका सोचो, क्योंकि ये एक अच्छा ऑप्शन है। आई I mean mean, इसके साथ, इस व्यक्ति के साथ आप आगे बढ़ सकते हो। ऑप्शंस आपके पास और भी कई सारे हैं, बट ये सबसे बेटर है, मैं कह रही हूँ। तो इनके बारे में आप सोच सकते हैं, इनके साथ आगे बढ़ सकते हैं। हाँ, आपका दिल दुखा होगा, इन्होंने आपको स्टक रखा, इन्होंने आपको क्लैरिटी नहीं दी, उस बात का गुस्सा हो सकता है या तकलीफ हो सकती है। मैं कहूंगी कि उसको ऐसे समझ लो कि एक साइकिल था, एंड हो गया। उस वक्त आपका कंफ्यूज होना जरूरी था या फिर आपका सैड होना जरूरी था। हो सकता है उस दौरान आपने कुछ सीखा हो, कुछ समझा हो, जाना हो। ऐसे कल ही मेरे पास एक बच्ची रीडिंग लेने के लिए आई थी, उसने भी मुझसे यही सवाल किया कि ये कनेक्शन मुझे क्यों मिला। तो जब उसके कार्ड्स मैंने देखे तो निकल कर आया कि उसको समझने की जरूरत थी कि वो उसके लिए इनफ है, उसको किसी और की जरूरत नहीं है, राइट। अगर आप किसी पर निर्भर होते हो, यानी कि कमी है ये आपकी, आपको नहीं होना है निर्भर इतना कि आपको कोई भी चोट पहुंचाए। अगर आपको दुखी होना है तो वो आपके हाथों में होना चाहिए। आप चाहें तो दुखी हो जाएं, आप चाहें तो नहीं हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई और आपको दुखी कर ले रहा है, राइट। तो ऐसे हमें लेसन्स मिलते हैं छोटे छोटे। तो मे भी आपको भी इस दौरान कुछ सीखने को मिला है, तो आप उसको छोड़कर इनको फॉरगिव करते हुए, या फिर अभी आप कंफ्यूज हो, अभी भी ऑप्शंस के बीच में कंफ्यूज हो, तो मैं आपको बता दूं कि इस वाले ऑप्शन को आपने चूज करना है। आगे बढ़े, आप दोनों soulmates हो, पता है। <laughs> आगे बढ़े, अपनी अप, अच्छी जिंदगी बनाएं और अच्छी मेमोरीज बनाएं। थ्री ऑफ कप्स है यहाँ पर, तो ये कार्ड कहता है कि हो सकता है आपके फ्रेंड्स के थ्रू ये आपसे कनेक्ट होने की कोशिश करें, क्योंकि सामने से कनेक्ट होना इनको थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। प्लस क्योंकि इनकी थोड़ी आदत है, मैंने कहा ना कि मिलकर बात करने की, ये जानना चाहते हैं कि सामने वाला कैसा है, तो ये आपके किसी फ्रेंड के थ्रू आपसे मिले भी और आपके बारे में जानने की भी कोशिश करें कि आप क्या हैं, क्योंकि इनको कोई गलत फैसला नहीं करना, ऐसा है। Let's see mother universe क्या कहती हैं। Co create, happy happy, breathe. Okay, so बहुत अच्छी जर्नी आपकी इनके साथ जाने वाली है। अगर आप इनसे मिल जाते हो तो जो भी इश्यूज हैं आपकी लाइफ में, जो कंफ्यूजन है उसको हटाने की कोशिश करें, लोगों से कनेक्ट हो, बात करें, किसी काउंसलर से बात कर लें, घर में बात कर लें, ऑप्शन हैं तीन चार, उनके बारे में डिस्कस कर लें। अम, किसी से हाँ कहना है, किसी से ना कहना है, तो वो सब कुछ कर लो। और ये आ रहे हैं तो इनका स्वागत करो <laughs> और आगे बढ़ो। ओके ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। पसंद आई है तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करें तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye.